दिल्ली जैपुर हाईवे पर बनीपुर चौक के पास एक तेज रफतार ट्रक ने अर्टिका कार को जोरदार टक्र मार दी इस हादसे में कार सवार एक वैक्ति की मौत हो गई वहीं ड्राइवर एबम एक अन्ने सक्स इसमें घायल हो गया तीनों बावल और धोगिक छेतर में एक कमपनी में ड्यूटी पर जा रहे थे जैसे ही हादसे की जानकारी कमपनी करमचारियों तक पहुँची तो वो मृतक परिवार को मुआवजा और पत्नी को नौकरी दिलाने की मांग को लेकर कंपनी करमचारियों ने हड़ताल शुरू कर दी इतना ही नहीं कंपनी करमचारी कंपनी के गेट पर बैट गए राजस्तान के सहाजापुर के गाओं सक्तपुरा निवासी राकेश पिछले काफी समय से बावल की एन-स के स्टेरिंग सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में कारे रह था गुरुवार को राकेश अपने घर से कंपनी की अर्टी का कार में सवार होकर ड्यूटी के लिए चला था कार में राकेश के अलावा ड्राइवर एवम एक अन्य करमचारी था जैसे ही बनीपुर चौक के पास पहुंचे तो पीछे से आ रहे एक तेज रफ्तार ट्रक ने उनकी कार को टक्कर मार दी हादसे में तीनों गंभीर रूप से घायलों गे घायलों को तुरंद ट्रोमा सेंटर में भरती कराएगा जहां चिकित्सकों ने राकेश को म्रत घोशित कर दिया दोनों गायलों को उनके परीजनों ने प्राइवेट अस्पदाल में भरती कराया हादसे की जानकारी मिलने के बाद बड़ी संख्या में करमचारी काम छोड़ कर पहले ट्रोमा सेंटर पहुंचे और फिर वापस कमपनी के गेट पर पहुंच गए करमचारीों ने मांग की है कि राकेश की पतनी को नौकरी और परिवार को उचित मुआवजा दिया जाए इसके साथ ही धरना सुरू कर दिया गया दूसरी तरफ कसोला थाना पुलिस ने रेवारी के नागरिक अस्पताल में राकेश की साव का पोस्ट मार्टम करा दिया लेकिन परिवार ने जब तक साव को उठाने से मना कर दिया जब तक कंपनी अधिकारियों द्वारा इन दौनों मांगों को पूरा करने का अस्वासन नहीं दिया गया परिवार के मुताबिक राकेश के एक छोटी बेटी है एक बेटा है राकेश ही पूरे परिवार का खर्ट चला रहा था ऐसे में इस वक्त उसकी आर्थिक तोर पर मदद जरूरी है सूचना के बाद कंपनी के अधिकारी पहले ड्रोमा सेंटर में मिलने पहुंचे और फिर कंपनी के गेट पर बैठे करमचारियों से बात की अभी दोनों पक्सों की बाचीत चल रही है इस दोरान जो भी फैसला आएगा उस पर दैनिक भरोसा आपको पूरी रिपोर्ट समय समय पर देता रहेगा